नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online board में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप हरियाणा पुलिस कांस्टेबल की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए आपकी स्ट्रेटजी क्या रहनी चाहिए ताकि आप इस एग्जाम को हाईएस्ट स्कोर के साथ क्रैक कर सको। दोस्तों बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को आखिरी तक और ध्यान से जरूर देखना, कहीं ऐसा ना हो कोई इंपॉर्टेंट स्टेप आप मिस कर दो स्ट्रेटजी का। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप सभी को समय समय पर मिलता रहे। दोस्तों अगर आप हरियाणा पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हो और इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए कोई अच्छी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हो तो आप परीक्षा ऐप डाउनलोड कर सकते हो। और दोस्तों अगर आप उसमें बोर्ड 50 का कूपन कोड अप्लाई करते हो तो आपको 50% का ऑफ तुरंत मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। देखिए दोस्तों, किसी भी एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए जरूरी होता है एग्जाम पैटर्न को अच्छे से समझ लेना। तो हरियाणा पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम पैटर्न की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका ऑब्जेक्टिव पेपर होगा, 80 नंबरों का दोस्तों पेपर होने वाला है आपका। 100 क्वेश्चन आपके इसमें पूछे जाएंगे, यानी कि एक क्वेश्चन आपका 0.8 मार्क्स का रहने वाला है। टाइम ड्यूरेशन की दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ पर आपको 90 मिनट यानी कि डेढ़ घंटा दिया जाएगा। इस एग्जाम में दोस्तों आपकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाली है। सेकंड पॉइंट है दोस्तों हमारा एनालाइज सिलेबस, कि ये सिलेबस है, ये मेरा लेवल है, मुझे क्या क्या प्रिपेयर करना है, मेरे कौन कौन से टॉपिक वीक है। दोस्तों आपको अपनी इन्हीं वीकनेस पर ध्यान देना है और इन्हें इंप्रूव करना है। दोस्तों सिलेबस को लेकर मैंने पहले ही एक डिटेल्ड वीडियो बना ली है, लिंक आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर जाकर वो वीडियो देख सकते हो। दोस्तों अगर बात करें कौन कौन से टॉपिक से आपके क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे तो जनरल नॉलेज के आपके 10 क्वेश्चन यहाँ पर बनेंगे, रीजनिंग एबिलिटी के आपके 15 क्वेश्चन बन सकते हैं, न्यूमेरिकल एबिलिटी के 15 क्वेश्चन, एग्रीकल्चर के 15 क्वेश्चन और करंट अफेयर से भी आपके 10 से 15 क्वेश्चन यहाँ पर बन सकते हैं। एनिमल हस्बेंड्री से आपके 15 क्वेश्चन बन सकते हैं, जनरल साइंस से दोस्तों आपके यहाँ पर 15 क्वेश्चंस बन सकते हैं। दोस्तों थर्ड पॉइंट है हमारा कट ऑफ। किसी भी एग्जाम को देने से पहले आपको उस एग्जाम के प्रीवियस ईयर की कट ऑफ कितनी रही इसका पता होना चाहिए, ताकि आपका नेक्स्ट एग्जाम में क्या टारगेट होना चाहिए इसका आपको अच्छे से ज्ञान हो। यहाँ पर दोस्तों अगर बात करें आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ की आउट ऑफ 100 मेल कैंडिडेट के लिए तो जनरल की 70 प्लस होनी चाहिए, बीसीए की 65 प्लस होनी चाहिए, बीसीबी की 65 प्लस और आपकी एससी की 60 प्लस होनी चाहिए। दोस्तों बात करें फीमेल कैंडिडेट की आउट ऑफ 100 में से तो जनरल की 60 प्लस होनी चाहिए, बीसीए की 55 प्लस होनी चाहिए, बीसीबी की 55 प्लस होनी चाहिए और एससी की आपकी 50 प्लस होनी चाहिए। दोस्तों ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, थोड़ा बहुत ऊपर या नीचे हो सकता है। आपको इस कट ऑफ को ध्यान में रखते हुए अपने एग्जाम को अटेम्प्ट करना है और इसी के अकॉर्डिंग आपको अपनी प्रिपरेशन करनी है। फोर्थ पॉइंट है दोस्तों हमारा प्रिपेयर टॉप स्कोरिंग टॉपिक्स। अब टॉप स्कोरिंग टॉपिक्स के बारे में आपको पता कैसे चलेगा, तो उसके लिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स लगाने होंगे। दोस्तों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाने से आपको एग्जाम के पैटर्न का पता चलेगा, आपको टॉप स्कोरिंग टॉपिक्स का पता चलेगा, आपको आपके लेवल का पता चलेगा।
और आपकी जो कमजोरियां हैं आपको उनके बारे में पता चलेगा, आपको कहाँ पर सुधार करना है, आपकी स्पीड कैसे बढ़ेगी। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से आप अपनी एक्यूरेसी इंप्रूव कर सकते हो और एग्जाम में एक अच्छा स्कोर पा सकते हो। दोस्तों, एग्जाम से पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करने से आपका पूरा ध्यान बुक को पढ़ने में नहीं, सिर्फ वही पढ़ने में होगा जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आपका ब्रेन लेस क्राउडेड होगा और एग्जाम के दिन पे इंपॉर्टेंट चीज़ों को याद रख पाओगे। दोस्तों, फिफ्थ पॉइंट है हमारा मॉक टेस्ट। आपको डेली एक मॉक टेस्ट सॉल्व करना है। इसके लिए आप कोई अच्छी बुक ले सकते हो या फिर आप परीक्षा ऐप डाउनलोड करके वहां पर भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो और उसमें अगर आप बोर्ड 50 का कूपन कोड अप्लाई करते हो तो आपको 50% का ऑफ वहां पर दिया जाएगा। दोस्तों, मॉक टेस्ट को सॉल्व करते हुए आपको अपनी परफॉर्मेंस को सेल्फ एनालाइज करना पड़ेगा और आपको देखना पड़ेगा कि आपके कौन से टॉपिक वीक है, तो आपको उन टॉपिक्स को अपने इंप्रूव करना है। दोस्तों, छठा पॉइंट है हमारा टाइम टेबल। सबसे पहले तो आपको एक कैलेंडर उठाना है और अपनी तैयारी के दिन निश्चित करने हैं कि आपके पास कितना टाइम बचा है, उन्हें काउंट करो और उसी के अकॉर्डिंग अपने सिलेबस को आपको डिवाइड करना है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपका कौन सा सब्जेक्ट टाइम कंज्यूमिंग है, ईजी है या स्कोरिंग है, उसे उसी के अकॉर्डिंग टाइम अलॉट करो। दोस्तों, हर सब्जेक्ट में जो टॉप स्कोरिंग टॉपिक्स होते हैं उन्हें आपको सबसे पहले कंप्लीट करना है। दोस्तों, सातवां और आखिरी पॉइंट है हमारा रिवीजन। रिवीजन यहाँ पर सबसे बड़ा की फैक्टर है। दोस्तों, हर बच्चा सिलेबस तो खत्म कर लेता है, फर्क बस इस चीज़ का होता है कि कौन बच्चा ऐसा है जिसने एटलीस्ट 3 से 4 बार रिवीजन किया है। दोस्तों, क्योंकि पेपर में आपको दो ही चीज़ याद रहने वाली है, एक तो वो जो चीज़ आपने पेपर से एक दिन पहले पढ़ी हो या फिर वो जो आपने बार-बार कम से कम 3-4 बार पढ़ चुके हो। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हो हरियाणा पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए आपकी कौन सी बुक सबसे बेस्ट रहेगी और आप जानना चाहते हो कि इस एग्जाम का आपका सिलेबस क्या रहेगा, टॉप स्कोरिंग टॉपिक्स कौन-कौन से हैं, तो उसके लिए मैंने एक अलग से सेपरेट वीडियो बना रखी है। इन दोनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर जाकर ये दोनों वीडियो देख सकते हो। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कंप्लीट वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपकी समझ में आ चुकी होगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक और comment जरूर कीजिए और चैनल को Subscribe कर दीजिए ताकि आप सभी को लेटेस्ट अपडेट समय-समय पर मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।